आज हम आलू से बनाएंगे व्रत में खाने के लिए लच्छेदार आलू का नाश्ता। इसे बनाने से पहले आपको कोई प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है। व्रत में जब कुछ खाने का मन करे तब आप इसे झटपट से बना सकते हो। यहाँ सबसे पहले हम सींगदाने को रोस्ट करेंगे। इसके लिए पैन में एक चम्मच ऑयल ले लीजिए। इसमें डालेंगे आधा कप सींगदाना। इन्हें बढ़िया से ऑयल में चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद ये दाने क्रंची हो जाते हैं, जो कि खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। ऑयल में ये हल्के से फूटने लग गए हैं। इन्हें ऐसे ही सेकते हुए सुनहरा सा कर लीजिए। जब सींगदाने का कलर ऐसे लाल हो जाए तब इन्हें हम पैन में से निकाल लेंगे। ये बहुत ही क्रंची लग रहे हैं। मैंने यहाँ थोड़े से ज़्यादा दाने रोस्ट किए हैं, जो कि नाश्ते के हर बाइट में अच्छे लगेंगे। यहाँ मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। इन्हें मैंने छील कर वॉश करके पानी में रखा है, जिससे ये काले नहीं पड़ेंगे। पानी में ही हम इन्हें ग्रेट करेंगे, जिससे एकदम फ्रेश रहेंगे। यहाँ मैं इसे बड़े साइज़ के ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ, जिससे जो आलू के लच्छे हैं वो बड़े साइज़ के बनेंगे और ये बनने के बाद खिले खिले रहेंगे। ये चटपटी सी स्वादिष्ट रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। यहाँ मैंने दोनों आलू को ग्रेट कर लिया है। इसके बढ़िया लंबे लंबे लच्छे बने हैं। तो अब इन्हें हम हाथों से स्क्वीज़ करके इनका सारा पानी निकाल लेंगे। इसे दोनों हाथों से दबाकर इसका पानी निकालिए। ऐसे पूरा पानी निकल जाने के बाद लच्छे खिले खिले हो जाते हैं। देखिए आलू में से सारा स्टार्च वाला पानी निकल गया है। ये एकदम खिले खिले हैं। अब इनसे हम नाश्ता बनाएंगे। यहाँ पैन में मैं ले रही हूँ एक चम्मच ऑयल। इसमें ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। आलू का कीस कम ऑयल में ही अच्छा बन जाता है। इसमें डाल दीजिए जीरा। बढ़िया से इसे चटकने दीजिए। साथ ही में डालेंगे लाल मिर्च। उपवास में आप लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करते हो तो इसे स्किप कर दीजिए। इसमें डाल दीजिए ग्रेट किए हुए आलू। ऊपर से डालेंगे एक हरी मिर्ची, जिसे मैंने बारीक कट करके लिया है। इन्हें एक बार चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ही कम समय में बन जाने वाली रेसिपी है ये। इसमें पहले से कोई भी तैयारी करके रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
बढ़िया से मिला लेने के बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। मैं यहाँ पर सेंधा नमक डाल रही हूँ, ये उपवास वाला नमक है तो आप इसमें डाल सकते हो। आधी चम्मच काली मिर्च डाल दीजिए, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। व्रत उपवास में खाने के लिए ये बहुत ही फेमस रेसिपी है, क्योंकि जब कुछ खाने का मन करे तब आप घर में ही रखे सिंपल से इंग्रेडिएंट से इसे दस मिनट में तैयार कर सकते हो। एक बार अच्छे से मिला लेने के बाद इसे हम दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। आलू ग्रेट किए हुए हैं तो इन्हें पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ये जल्दी से कुक हो जाते हैं। दो मिनट ढककर पकाने के बाद आलू का सारा कच्चापन निकल गया है, ये बढ़िया से कुक हो गए हैं। इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, वरना ये मैश हो जाएंगे। इन्हें आप ऐसे ही खिला खिला रखिए। अब इसमें डालेंगे क्रश किए हुए मूंगफली के दाने जो हमने रोस्ट किए थे। उसमें से आधे दाने को मैंने क्रश करके लिया है, आधे हम इसमें साबुती डालेंगे। इससे दिखने में तो ये सुंदर दिखते ही हैं और इनका हर बाइट में स्वाद भी लाजवाब आता है। ऊपर से हरा धनिया डालकर एक बार सभी को फिर से मिला देंगे। मुझे इस रेसिपी को बनाने में आठ से दस मिनट का समय लगा है। जितने में ही देखिए ये एनर्जी से भरपूर, स्वादिष्ट और खिला खिला लाजवाब आलू का कीस बनकर तैयार है। आप इसकी एक कटोरी भरकर खा लोगे तो आपको पूरा दिन भूख नहीं लगेगी। व्रत उपवास में खाने के लिए मैंने अपने चैनल पर कई सारी रेसिपीज शेयर की है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इन सभी का लिंक मिल जाएगा, आप उन्हें भी देख सकते हो। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही लाजवाब रेसिपीज़ के लिए।